UTTAR PRADESH के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बयान सामने आया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि भारत हिंदू राष्ट्र है और जब भारत का कोई भी व्यक्ति हज जाता है तो उसे हिंदू कहकर संबोधन किया जाता है। इसी पर बातचीत के लिए हमारे साथ समाजवादी पार्टी के विधायक Syeda Khatoon जी मौजूद है। मैम, मुख्यमंत्री ने बयान दिया है कि भारत हिंदू राष्ट्र है और जब भी कोई भारत का व्यक्ति हज के लिए जाता है तो उसे हिंदू कहकर संबोधन किया जाता है। किस तरह से इस बयान को आप देखती हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जब यहाँ से लोग जाते हैं हज करने के लिए तो उनको हिंदी बोला जाता है। जैसे अरबी भाषा की वजह से शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं हिंदी से, हम लोग हिंदुस्तान से जाते हैं तो हम लोगों को हिंदी कह के पुकारा जाता है।
तो आपको लगता है कि जो मुख्यमंत्री ने बयान दिया है कि हिंदू कहा जाता है, संबोधन किया जाता है?
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। हम भी वहाँ रह चुके हैं और जानते हैं, हिंदू नहीं कहा जाता, हिंदी कहा जाता है। हम लोग हिंदुस्तानी, इसलिए हिंदी कहा जाता है।
इससे पहले भी कई बार बयान सामने आया, चाहे संमुख की बात करते हैं या हम मदनी साहब की बात करते हैं, उन्होंने कहा कि मुसलमान धर्म जो है वो सबसे पुराना धर्म है। दूसरी तरफ स्वामी प्रसाद मौर्य जो आपकी पार्टी के नेता हैं वो कहते हैं कि बौद्ध धर्म सबसे पुराना है। कैसे देखती है इन बयानों को आप?
अब ये लोग क्या बोलते हैं ये हम मैं नहीं जानती हूँ, लेकिन हम तो यही जानते हैं कि सबसे पहले दुनिया में जो आए हैं दादा आदम और माई हव्वा, उसी से हम सभी लोग हैं, पूरी दुनिया उसी से है। इसलिए मैं समझती हूँ कि सबसे पहले इस्लाम धर्म ही हुआ।
इससे हटकर एक सवाल है कि कानपुर में जो घटना घटी है, अभी तक छोटे अधिकारियों पर जरूर कार्रवाई की गई है, लेकिन जो बड़े अधिकारी हैं उन पर कार्रवाई नहीं की गई है। जो अब तक की कार्रवाई हुई है उससे संतुष्ट आप लोग हैं?
नहीं, हम लोग नहीं संतुष्ट हैं। हम ये चाहते हैं कि जिस तरह से जुल्म हुआ है दोनों महिलाओं के साथ, मैं भी एक महिला हूँ, सामने देखते ही देखते दो महिलाएँ जलकर मर गईं और अधिकारी सस्पेंड नहीं हो, उनको हम चाहते हैं सख्त से सख्त ऐसी सजा हो कि फिर दूसरा अधिकारी देखने वाला इस तरह का जुल्म ना कर पाए।
आखिरी सवाल है कि ओवैसी कह रहे हैं बुलडोजर की कार्रवाई पर, चूंकि जिस तरह से UTTAR PRADESH में लगातार बुलडोजर की कार्रवाई हो रही है, ओवैसी कह रहे हैं कि बीजेपी वाले जो है वो संविधान से नहीं बुलडोजर से चलना चाहते हैं। किस तरह से इस बयान को देखती हैं?
वो तो कुछ भी बोलते रहते, उनकी बातों में मैं नहीं आना चाहती हूँ। ऐसा बुलडोजर जहाँ तक है नुकसान ही है लोगों के लिए। कार्रवाई हो, कानूनी कार्रवाई हो लोगों के साथ, अगर कहीं कोई कब्जा किया, कुछ किया है, लेकिन घर गिराने से कोई फायदा नहीं है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि कानपुर मामले में सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। इसके साथ ही जो भी यात्री हज के लिए जाते हैं उन्हें हिंदू नहीं हिंदी कहकर पुकारा जाता है। कैमरा पर्सन रोहित के साथ स्वाति पाठक, भारत समाचार, दिल्ली।